गुड मॉर्निंग, नमस्कार, जय हिंद। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है mobile pathshala के यूट्यूब चैनल पे। कैसे आप सभी लोग, क्या चल रहा है, कैसी तैयारी चल रही है, क्योंकि पेपर आने ही वाला है। एसएससी एक के बाद एक अपडेट देता जा रहा है, एक के बाद फटाफट से अपडेट देता, देता जा रहा है, यानी कि एक साल में यार पूरी की पूरी भर्ती कंप्लीट हो जा रही है, तुम्हारी एक साल में तैयारी कंप्लीट नहीं हो पा रही है। मानता हूं कि भाई साहब जो आपका कट ऑफ है वो डेढ़ सौ गया, मानता हूं ये सारी चीजें सारी चीजें मानता हूं, लेकिन आपको ये भी मानना पड़ेगा मेरे भाई कि सिलेक्शन उन्हीं बच्चों का हो रहा है जो असल में एक डेढ़ साल से जो तैयारी कर रहे हैं, लगातार लगे हुए हैं, सिलेक्शन उन्हीं का हो रहा है। टेस्ट करो अपने आप को, इन सवालों को, इन सवालों के माध्यम से टेस्ट करो, कैसे आप इसको सॉल्व कर सकते हो, क्या तरीका हो सकता है, या फिर आप कितना फास्ट इसको कर सकते हो, क्योंकि जहां आपने टाइम बचाया वहीं आपका स्कोरिंग एरिया बढ़ गया, वहीं आपके पास नंबर ज्यादा हो गए। मतलब आज तुम सोचो कि एक सौ चालीस तक लाने वाला वो बच्चा है ना, जो एक बढ़िया स्कॉलर गिना जाएगा, उसका सिलेक्शन नहीं हो रहा। मतलब आज जो जो टाइम की मांग है ना, वो बेस्ट नहीं, उसको बेहतरीन होना पड़ेगा, बिल्कुल बेहतर नहीं बेहतरीन होना पड़ेगा एकदम, समझ रहे हो। एबीसी का एक मतलब एक त्रिभुज है और वो भी समबाहु है, कह रहा है कि ए एक्स बी वाई इसके शीर्ष लंब है। तो याद रखना जो शीर्ष लंब होते हैं वो भी हमेशा बराबर ही होते हैं। मैं बताता हूं आपको कैसे। पहली बात तो बराबर हो, थोड़ा सा मैं छोटा कर देता हूं उसको। जैसे मान लो ये कोई ट्रायंगल है, ठीक है, और ये समबाहु त्रिभुज लकीली है, यहां से यहां तक की जो डिस्टेंस होगी, वहां से यहां तक की वो भी डिस्टेंस होगी, और यहां से यहां तक। ये सिर्फ एक ही चीज में होता है जब त्रिभुज समबाहु हो, और किसी में नहीं होता, इसलिए ये बराबर होगा। अगले पे आओ, अगला करो। देखो एबीसी एक समद्विबाहु त्रिभुज है। समद्विबाहु का मतलब क्या होता है? समद्विबाहु का मतलब होता है कि अगर मैं ऐसा कोई ट्रायंगल बना दूं तो इसका मतलब ये वाला साइड इस वाले साइड के बराबर, ये वाला एंगल इस वाले एंगल के बराबर, ठीक है। तो बोला आपसे ये है कि ए अगर ये हो ए, ये अगर बी हो, ये अगर सी हो, तो बोला ए बी बराबर ए सी के, यानी दोनों बराबर है। इसका मतलब ये अगर थीटा तो बाबू ये भी थीटा होगा, ठीक। अब बोला ये कि अगर ये पैंतीस है तो बाबू ये भी पैंतीस ही होगा। तो पैंतीस दूना सत्तर कह रहा है कि बी सी क्या है, परपेंडिकुलर है। अच्छा याद रखना, जब ये ये दोनों साइड आपस में बराबर हो और बीसी पे कोई मध्यिका खींची जाए तो ये परपेंडिकुलर का भी काम करेगा, याद रखना, यानी ये नाइंटी भी होगा। कह रहा है कि बी ए डी की वैल्यू बताओ, ये डी है तो बी ए डी ये वाला एंगल कितना होगा, तो ये अगर नाइंटी है, ये पैंतीस है, तो आप समझते हो कि ये अगर नाइंटी ऑलरेडी हो गया तो ये दोनों मिलके नाइंटी बनाएंगे, और ये मिलके नाइंटी बनाएंगे तो ये पचपन होगा, खत्म।
समझे? फिर सिर्फ प्रॉपर्टी जाननी थी ज्योमेट्री में, तो तुम्हें सिर्फ प्रॉपर्टी जाननी है, ज्योमेट्री में प्रॉपर्टी पता है, खत्म कहानी, समझे? बढ़ो आगे। कह रहा है एक समबाहु त्रिभुज है, यहां बोला आपसे एबीसी इस प्रकार है कि एबीसी एक समबाहु त्रिभुज है, नहीं समद्विबाहु, तो ए बी सी, यहां पे ये दोनों क्या है, इक्वल है। सवाल ने बोला है, कह रहा है कि एक वृत्त बी से गुजरता है और एसी को मध्य बिंदु पर स्पर्श करता है, एसी को मध्य बिंदु पर स्पर्श करता है, ठीक है बाबू, तो एसी को मध्य बिंदु पर स्पर्श करता है, कुछ ऐसे करके, कुछ इस तरह से, यानी ये मध्य बिंदु से गुजरता है, ठीक है भैया। तो आपसे बोला है कि एबी को बिंदु पी पर प्रतिच्छेदित करता है, यानी यहां पे प्रतिच्छेदित करता है, ये बिंदु पी है। तो आपसे यहां पे बोला है कि एपी और एबी, एपी और एबी, एपी और एबी जो है वो एक्चुअली में बताना है आपको इसका रेशियो क्या होगा। तो ध्यान से समझो मेरी बात को, देखो कहीं ना कहीं समझना बहुत जरूरी है कि पहली बात तो यह कि बी से गुजर रहा है, एसी के मध्य बिंदु को टच कर रहा है, ठीक है, तो एसी के मध्य बिंदु को टच कर रहा है, तो हो ये भी तो हो सकता है कि दो तीन तरीके के ट्रायंगल इसमें बन सकते हैं। इसमें एक ये भी हो सकता है कि एक ऐसे हो सकता है, I mean ऐसे करके, समझ रहे हो क्या, यानी यहां से मध्य बिंदु से गुजर रहा है, कहाँ स्पर्श करता है, तो स्पर्श करेगा तो वो वाला चीज नहीं सही होगा, फिर ये वाला गड़बड़ हो जाएगा, ये खत्म है, स्पर्श सिर्फ कर रहा है ना। चलो ध्यान से मेरी बात समझो, स्पर्श करने का मतलब सिर्फ छू रहा, सिर्फ छू रहा है, यानी ये सिर्फ टच कर रहा है। तो आप ये बात मानोगे कि आ, मेरे पास ये वाली जो चीज होगी, ये वाली, तो ए बी और ए सी बराबर है, और ए पी और ए बी की वैल्यू बतानी है, ए पी और ए बी, इन दोनों चीजों की वैल्यू बतानी है। देखो एक बात तो ध्यान से मेरी बात समझना कि जितना भाई साहब ये होगा ना उतना ही ये होगा, क्यों जी, क्लियर है क्या? ए पी और ए बी, ए पी और ए बी, ए पी यहां से ये वाली चीज, ये वाली यहां से, ठीक है, ये वाली चीज बोल रहा हूं उसमें, ठीक है दोस्तों। तो आओ मैं आपको कुछ बताता हूं इस पे कि ए पी और ए बी क्या होंगे। आ, देखो दोस्त, अगर मैंने बोला कि अगर ये दो है तो ये भी दो था, क्योंकि ये दोनों आपस में बराबर थे, ठीक, ये दो दो थे। आप ये भी मानते हो कि ये वाली चीज तो हमारे पास है नहीं कुछ, ए पी और ए बी पूछ रहा है आपसे, एक कहानी थोड़ी सी गड़बड़ लग रही है, इसको मैं चेक करता हूँ बाद में, ठीक है ना। आप अगले वाले सवाल पे इसको मैं चेक करता हूँ, ठीक, अगले वाले पे बढ़ो, इसको मैं चेक करके बाद में बताता हूँ आपको। अगला वाला सवाल देखो, नेक्स्ट वाला, किसी समद्विबाहु कोई आपका कोई त्रिभुज है, इसमें तीसरा कोण समान कोणों के योग का दो गुना है। कोई आपसे कह रहा है कि ये समद्विबाहु त्रिभुज है ए बी सी, मान लो ये दोनों कोण इक्वल है, थीटा और ये थीटा, तो आपसे बोला है कि जो तीसरा कोण है, अगर तीसरा कोण को मैं क्या बोल लूं, अल्फा, तो एक्चुअली जो अल्फा है ना वो दोनों कोण, दोनों समान कोणों के योग का दो गुना है, यानी सीधा आप बोल सकते हो चार थीटा, यानी अगर ये थीटा थीटा है तो ये बराबर हो जाएगा फोर थीटा, ठीक है। तो आपको थीटा की वैल्यू पूछा, तो चार दो छह थीटा बराबर एक सौ अस्सी के, छह तीन अट्ठारह, तो थीटा की वैल्यू हो जाएगी तीस डिग्री। और आपसे यही तो पूछा था कि दोनों समान कोणों का योग बताइए, यही बोला था जी जी यही बोला था। आगे आइए, एक समद्विबाहु त्रिभुज एबीसी में ए बी ए सी कह रहा है ये टू ए के बराबर है, खटाखट करो उसको, खटाखट, ए बी सी, आपसे बोला कि ये और ये दोनों बराबर है और ये टू ए है, यानी कि ये भी टू ए है और ये भी टू ए है। बी सी बराबर कह रहा है ए है, चलो जी बी सी ए है मान लिया मैंने। ए डी क्या है, बी सी में परपेंडिकुलर है, इसका मतलब ये अगर परपेंडिकुलर होगा तो ये मीडियन भी होगा, इसका मतलब ये वाला जो होगा ए बाई टू होगा और ये वाला भी ए बाई टू होगा और ये नाइंटी डिग्री भी होगा। आपसे क्या बोला है सर जी, ए डी की वैल्यू बताओ, तो एक समकोण त्रिभुज वाला फॉर्मूला लगा तो क्या दिक्कत है, यानी ए डी, ये ए डी अगर है that is equal to under root इसका स्क्वायर दो दूना चार A square minus A square upon two, ठीक है मेरे भाई, क्लियर है क्या? तो बोलेंगे सर हाँ जी बिल्कुल क्लियर है। चार दूना आठ में से एक गया, सेवन ए स्क्वायर बटा, नहीं नहीं एक सेकंड को, यहाँ चार होगा ना, चार चौके सोलह में से गया पंद्रह। ये सवाल का आंसर है ये वाला, दिख रहा है ना, एडी। बढ़ो आगे, बढ़ो बढ़ो बढ़ो। एक समबाहु त्रिभुज है एबीसी, कह रहा है कि बी पर समकोण है, चलो भैया वो भी कह रहा है समद्विबाहु है और समकोण भी है बी पे, यानी ए बी सी, तो ये वाला साइड और ये वाला साइड हो सकता है ये दोनों बराबर हो क्योंकि तीसरा सबसे बड़ा होगा। कह रहा है कि डी पर एबीसी के अंदर विद्यमान है, एबीसी के अंदर जो है डी विद्यमान है, डी से भुजा एबी और एसी पर डाले गए लंब, भुजा ए बी और ए सी, तो यहाँ ए बी पे मान लो परपेंडिकुलर अगर डाला जा रहा है, ठीक है, और यहाँ से आप इससे परपेंडिकुलर डाल रहे हो, यानी यहाँ से परपेंडिकुलर। तो कह रहा है एक तो P है, दूसरा Q है। ए पी कह रहा है एक है, ए पी एक है, अच्छा ए पी ए है, सॉरी ए पी कह रहा है ए है आपसे, ए, वेरी गुड। और क्या बोला ए क्यू, ए क्यू क्या है, बी है, यानी यहां से यहां तक सर ये बी है, ठीक है, ये बी। कह रहा है कि बी ए डी, तो बी ए डी यानी कि डी, ये वाला एंगल कह रहा है आपसे, ये वाला बी ए डी, समझ रहे हो। तो बी ए डी जो कह रहा है वो कह रहा है आपका पंद्रह डिग्री, बी ए डी ये पंद्रह डिग्री। और क्या बोला है, तो आपको बताना साइन पचहत्तर का मान बताना है। ये कौन सा सवाल हुआ, साइन पचहत्तर का मान बताना। हम्म अब देखो जरा साइन पचहत्तर को आप ये भी लिख सकते हो कॉस फिफ्टीन, कॉस फिफ्टीन। तो हो ना हो आपसे कॉस फिफ्टीन का मान पूछा जा रहा है। अगर कॉस फिफ्टीन का मान पूछा जाएगा तो अगर ये एक समझो ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है, क्योंकि ये भी नाइंटी डिग्री है, पता है समझ में, ये भी एक नाइंटी डिग्री है। तो आप ये बताओ यहां से आप कैसे करके निकाल सकते हो? हाँ जी, हमें एक्चुअली फोकस रहना इस वाली चीज पे, हमें ये वाली चीज पता होनी चाहिए। और जैसे ये परपेंडिकुलर है तो ये भी एक राइट एंगल ट्रायंगल ही बनाएगा, ठीक है। आओ जरा देखो, cos fifteen that is equal to, देखो आधार बटा कर्ण पे चाहिए हमें, तो आधार आपका है ए, ठीक है भैया, और कर्ण आपका जो है वो इसको ले लो एक्स के बराबर, ठीक, क्लियर है भाई। आओ जरा ध्यान से मेरी बात समझो कि अगर ये नाइंटी डिग्री है, ये पंद्रह है, ठीक है, ये नाइंटी हो गया, ये पंद्रह हो गया, तो टोटल एंगल ये नाइंटी है। अच्छा ये समद्विबाहु भी है, तो ये वाला अगर इक्वल है इसके इक्वल है तो पैंतालीस पैंतालीस होगा, इसका मतलब ये थर्टी हो जाएगा, ठीक, थर्टी डिग्री। चलो जी हमारा काम हो गया, हमारा काम हो गया, परेशान नहीं होना। काम हमारा ये हो गया कि cos thirty degree that is equal to आधार बटा कर नहीं, आप कॉस मत लगाओ, साइन लगाओ। मैं आपको बताता हूँ क्या कर रहा है, इसको आप खत्म करो अभी। अगर आप ऑब्जर्वेशन यहां से कर रहे हैं इसके लिए बेस ये होगा, परपेंडिकुलर कॉस लगा लो, कॉस थर्टी। तो आधार कितना है आपको, आपका बी, कर्ण है, कर्ण सर हमने एक्स माना हुआ एक्चुअली, इसका मतलब होता है रूट थ्री बी अपॉन एक्स, इसको इधर कर दो, यानी x की जो वैल्यू हो जाएगी हो जाएगी टू बी, x की वैल्यू, यही बात है। तो x की वैल्यू अगर ये है तो उसी में रख दो, पुट कर दो, क्या दिक्कत है। टू बी रूट का थ्री यहाँ लगा दो, तो ए रूट का थ्री अपॉन टू बी, देखो ये वाला आंसर है। आप समझते हो कॉस पंद्रह को हम साइन पचहत्तर लिखते हैं तो कोई दिक्कत नहीं इसमें, ठीक। अच्छा सवाल था, बढ़िया सवाल था ये। समद्विबाहु त्रिभुज है बाबू ए बी सी इस प्रकार है कि ए बी ए सी बराबर है, बी ए को कोण बी ए को बिंदु डी पर इस प्रकार बढ़ाया जाता है कि ए बी बराबर ठीक है। तो आप ये समझते हैं मैंने आपको कैसे बताया इसको। एक कोई समद्विबाहु त्रिभुज है, घबराने का नहीं, ए अच्छा बी ए को बढ़ाया गया, आओ देखो तो ए बी सी और बी ए को बढ़ाया गया, इसका मतलब इधर समझना ध्यान से कि ये बराबर किसके है, ए बी और ए सी बराबर है ना, चलो ये इसके बराबर है, ठीक है। और आगे बोला इसको डी तक बढ़ाया गया, ठीक है, डी तक बढ़ाया गया, इसका मतलब ये डी है। और कह रहा है ए बी डी भी बराबर है, इसका मतलब ये भी बराबर है, ये बराबर तो ये भी बराबर, इसका मतलब ये अगर ये थीटा है ये भी थीटा, चलो जी बहुत बढ़िया। अगर ये अल्फा है तो सर ये भी अल्फा है, इतनी बात तो हमें पता है। बोला आपसे B A D B S A B C A B C ये तीस है, तो भैया अगर ये तीस है तो ये भी तीस है, और ये तीस है तो बाबू ये साठ है, क्योंकि बाईस कोड है, ठीक। अब ये अगर साठ है तो इसका मतलब ये है कि अब ये सभी भी मिलके साठ ही तो होंगे, सिक्सटी सिक्सटी सिक्सटी, इसका मतलब एंगल बाकी होगा सिक्सटी, समझे कि नहीं। आगे चलो, आपसे बोला है कि ए बी सी, भाई साहब ए बी सी में ए बी बराबर ए सी के है और ए बी सी बराबर चालीस डिग्री की, तो बाह्य कोण का मान बताना है। तो ये बड़ा आसान है, ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया, ए बी बराबर ए सी के, तो ए बी बराबर ए सी के, चलो ये भी ठीक है। बी ए सी चालीस है तो बी ए सी यानी चालीस, ये चालीस हो जाएगा। आपसे क्या बोला इसने, एंगल बी के बाह्य कोण का मान बताना है, एंगल बी के बाह्य कोण का मान, ये वाली चीज। तो आप मेरी बात ध्यान से समझो कि अगर ये चालीस है तो बाबू ये वाली चीज है, ये वाली चीज है, ये दोनों अल्फा अल्फा होंगे या थीटा थीटा होंगे, क्लियर है, आई बात समझ में। तो एक सौ अस्सी घटाओगे तो आएगा मेरे पास ये सत्तर सत्तर आएंगे, तो अगर ये सत्तर है तो बाबू बताओ ये कितना होगा सर, एक सौ दस होगा। बाह्य कोण कितना होगा, एक सौ दस। मतलब एकदम आप फटाफट सिर्फ क्या समझना है आपको कि आ, वो कॉन्सेप्ट समझ के रखना है, जितना फास्ट आप कॉन्सेप्ट समझ के रखेंगे सवाल उतने ही तेजी से होते जाएंगे। पढ़ो और आगे, रेखाखंड दो सेंटीमीटर, तीन सेंटीमीटर, पांच सेंटीमीटर, छह सेंटीमीटर को लेकर एक त्रिभुज बना, मतलब कह रहा है कि कितने त्रिभुज बनाए जा सकते हैं, कुल मिला के बात यह है कितने त्रिभुज। तो आप ये बात समझते हो कि हमारे पास a plus B बड़ा होना चाहिए हमेशा सी के, बी प्लस सी बड़ा होना चाहिए ए के, सी प्लस ए बड़ा होना चाहिए बी के। अगर जितने त्रिभुज बनाए जा रहे हैं अगर इस कॉन्सेप्ट को फॉलो कर रहा है तो हमारा वो ट्रायंगल बनता रहेगा। आओ जरा देखो, देखो भैया इस वाले और इसको लेके कोई भी ट्रायंगल नहीं बनाया जा सकता, मानते हो? ठीक है। इस वाले और इस वाले को लेके ट्रायंगल बनाया जा सकता है, यानी तीन पांच और छह, चलो ट्रायंगल बन गया। और इस वाले और इस वाले को लेके भी ट्रायंगल हम नहीं बना सकते हैं, ठीक है। मेरी बात आई समझ में? समझ गए भाई? यानी आप समझो कि हम केवल एक ही ट्रायंगल बना ही सकते हैं, वो भी किसको किसको लेके सर? इन दोनों को, अरे पांच दिन, हाँ ठीक है, इन दोनों को, मतलब ये ये और ये, इन दोनों को लेके हम बना सकते हैं। एक और चीज समझो कि और क्या बना सकते हो आप, इसको भी तो लेके बना सकते हो, दो पांच और सात, हाँ ये भी बना सकते हो, दो पांच और छह, इसको भी लेके बना सकते हो। और कोई और कोई नहीं, सब दो बना सकते हो, दो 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 दो, तीसरा नहीं पॉसिबल है, तीसरा पॉसिबल ही नहीं है। आगे बढ़ो, देखो कह रहा है कि किसी त्रिभुज की भुजाओं का अनुपात क्या है बाबू? चार पांच और छह। आंतरिक त्रिज्या आपकी कितनी है बाबू? छह। सबसे बड़ी भुजा पर शीर्ष लंब की लंबाई बतानी। तो अगर आंतरिक त्रिज्या दी हुई है, ठीक है, तो आप ये बात समझते हो सर जी, पहले तो आप निकालो त्रिभुज का क्षेत्रफल, पहले आप निकालो एस, अर्ध परिमाप एस, तो A plus B plus C बटा दो, पाँच छः पाँच ग्यारह चार छः चार दस पंद्रह, यानी साढ़े सात। भाई तो कहानी गड़बड़ हो जाएगी। शीर्ष लंब की लंबाई पूछ रहा आपसे, हम्म गड़बड़ हो जाएगी कहानी। चलो फिर भी आप डेल्टा निकालो, क्या दिक्कत है। सेवन पॉइंट फाइव गुणा चार घटाओगे तीन सौ पाँच, पाँच घटाओगे ढाई, छः घटाओगे डेढ़, ठीक है ठीक है। यहाँ आप वो निकालोगे, डेल्टा निकालोगे, और इसके बाद आप क्या करोगे, आपके पास त्रिभुज मिल गया है, आंतरिक त्रिज्या आपकी दी हुई है। नहीं ऐसा करो, ऐसा करो, एक और काम कर सकते हो कि आंतरिक त्रिज्या बराबर क्या होता है, यानी अंतः त्रिज्या, त्रिज्या that is equal to, आप समझते हो कि मैं लिख सकता हूँ area of area of triangle, ठीक है, अपॉन सेमी पेरीमीटर। क्या चाहिए, ये भी तो हो सकता है area of perimeter, area of triangle और सेमी पेरीमीटर, ठीक। अब जरा ध्यान से देखो, आंतरिक त्रिज्या के पास तीन है, सेमी पेरीमीटर जरा इनको ऐड कर लो फटाफट, तो आएगा पंद्रह यानी साढ़े सात, पंद्रह बटा दो, और एरिया ऑफ ट्रायंगल होता है एक बटा दो बेस यानी आधार। तो आप बेस किसको मानना चाहेंगे, तो बेस आप पांच को ले लो, हो ना हो पांच को ले लो बेस, और एरिया ऑफ बेस इंटू ऊंचाई हाइट, तो ये तो गया, ठीक है। तो एच बराबर नाइन भी आ सकता है, लेकिन आप बेस हमेशा बड़े वाले को लेना, छोटे वाले को मत लो, क्योंकि आ नहीं रहा ना मेरा आंसर, समस्या ये है। आपके पास ये आ गया पंद्रह बटा दो, एक बटा दो, छः ले लो इसको और ऊंचाई ले लो, ठीक है। हो सकता है आ जाए, दो से दो कट गया, तीन से काटोगे, तीन पच्चे पंद्रह, पाँच तीन पंद्रह, दो से काटोगे, एच की वैल्यू हो जाएगी साढ़े सात। देखो यहाँ से आ जा रहा है, सबसे बड़े वाले को आप बेस ले लेना, सबसे बड़े वाले को, ठीक है, सबसे बड़े, देखो यहाँ लिखा भी है ना सबसे बड़ी भुजा, हाँ हम थोड़ा सा गड़बड़ नहीं कर रहे थे ना, सबसे बड़ी भुजा आपका छह, तभी तो गड़बड़ हो रहा था। आगे बढ़ो दोस्तों, आपसे बोला है कि ए बी सी के बी का अर्धक, सी का अर्धक, ठीक है ना, डी पर प्रतिच्छेदित करते हैं, तो बताना ए की वैल्यू। शायद आपको याद होगा कि अगर ये बाइसेक्टर है और डी पे आके मिलते हैं <coughs> और आपसे पूछा जाए बाबू ये वाला कितना है, बी डी सी, ठीक है दोस्तों, आपसे पूछा जाए ए की वैल्यू क्या होगी, तो ये पचास है, तो भैया ए की जो वैल्यू होगी, नहीं थोड़ा सा मुझे दिख रहा है अगर यहाँ वन फिफ्टी होता, ठीक है, एक सौ पचास होता, क्योंकि ये अगर पचास हो गया तो पूरी कहानी एंड हो गई। बी डी सी डी पर प्रतिच्छेदित करता है। चलो फिर भी देखते हैं क्या होता है अगर पचास इसने दिया हो। देखो भाई ध्यान से सुनो, ये आएगा बी बाई टू, ये भी है बी बाई टू, समझते हैं इस बात को? तो आप बोलोगे सर जी कि B plus C by two that is equal to एक सौ अस्सी माइनस का ये तो हो जाएगा एक सौ तीस, अब बी प्लस सी दो सौ साठ के। मेरी बात समझते हो?
ये भी गड़बड़ है। गड़बड़ ये है ना कि देखो आप ध्यान से, ये सब चीज़ें हैं कि अगर एक सौ अस्सी मैंने किया तो अगर मैंने सिर्फ पचास किया था माइनस तो ये तो दो सौ साठ हो गया। नहीं गड़बड़ है, मुझे लगता है ये डेढ़ सौ होगा, ठीक है, मुझे लगता है ऐसा, और थोड़ा सा लिखने पढ़ने में दिक्कत हुई है, ठीक है। और डेढ़ सौ होता तो बाबू ये आता तीस, तीस दूना साठ होता। अगर ये तीस दूना साठ है तो बाकी ये हो जाता है एक सौ बीस। मतलब मैं जहां तक जानता हूँ ये डेढ़ सौ होना चाहिए, एक सौ पचास पे तो ये कभी नहीं हो सकता। एबीसी में भुजा बीसी को डी तक बढ़ाया जाता है, ये आप समझते हो, इसको आप होमवर्क में करोगे, ठीक है ना। मैंने आपको करवाया था अभी कुछ देर पहले, मैंने ऐसा ही सवाल करवाया है। मेरी बात आई समझ में? चलो आज हम इतना ही रखेंगे, आज इतना ही रहेगा आपके लिए, ठीक है। सेशन को पूरा देखिए, नया लेक्चर है, एक बढ़िया सी चीज़ है। हमने सोचा कि अगर ऐसे सवाल आपके एग्जाम में पूछे जाएं या गए भी पूछे हैं, आप मैं बता देना चाहता हूं कि आपका जो प्री है उसमें बहुत सारे ऐसे सवाल थे, तो उसको देखते हुए हमने ये सोचा कि कुछ नया किया जाए, कुछ नया सेशन लाया जाए। तो पूरा देखिए सेशन को, लाइक करिए और शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिए, ठीक है। और साथ साथ ये भी बताइए सेशन कैसा लगा। Thank you so much, bye bye, take care.